हेलो बच्चों, आज मैं आपको बता रहा हूँ JAC Board का जो मैथ्स का पेपर हुआ है आज आज जो है पच्चीस तारीख है, आज जो मैथ्स का पेपर हुआ है JAC Board वाले का, उसका ये मैथ्स का एमसीक्यू का क्वेश्चन है जो कि चालीस नंबर का पूछा गया था। इसका मैं फटाफट आपको Answer Key बता देता हूँ, इसका जो जो भी आंसर है, और कुछ कुछ क्वेश्चन का मैं आपको सॉल्यूशन भी बताते जाता हूँ। तो अपना भी आंसर जो है आप मैच करते जाइए कि आपका कितना मार्क्स आया और मुझे कमेंट करके भी बताइए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं JAC Board का class 10 का मैथ्स का आंसर शीट। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन सबसे पहले हम लोग मैच कर लेते हैं। पाँच हज़ार पाँच का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा? तो पाँच हज़ार पाँच का जो अभाज्य गुणनखंड होगा, इसको अगर हम अभाज्य गुणनखंड इस तरह से करके निकालते हैं तो इसका आ जाएगा five into seven into eleven into thirteen, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री, इसका ऑप्शन नंबर थ्री आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में है यहाँ पर, यदि विभाजन algorithm A is equal to B Q plus R में A is equal to seventy two है, Q is equal to eight है और R is equal to zero है, तो बी का मान क्या होगा? अगर यहाँ पर हम लोग इस फॉर्मूले में ए का, क्यू का और आर का वैल्यू को अगर हम पुट करेंगे तो इसका आंसर जो निकल के आएगा वो आएगा नाइन, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री को हम लोग देखते हैं। थ्री रूट टू एक डैश संख्या है, तो थ्री रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, तो ये इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर को हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर में है थर्टी फाइव बाई फिफ्टी का दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार कैसा है? तो इसका जो दशमलव प्रसार है वो शांत होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में है y is equal to P x का ग्राफ दिया गया है, बहुपद पी एक्स के शून्यकों की संख्या क्या है? तो देखिए यहाँ पर दो जगह कट कर रहा है ये, तो इसका आंसर दो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में है यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस फिफ्टीन का शून्यक क्या होगा? तो इसका बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका शून्यक हो जाएगा माइनस रूट फिफ्टीन और रूट फिफ्टीन, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में यदि बहुपद x square minus two x minus eight के शून्यक ए और बी हो तो ए प्लस बी का मान क्या होगा? तो ए प्लस बी का मान हो जाएगा आपका option number three. Question number seven का जो ऑप्शन नंबर थ्री है ये करेक्ट आंसर होगा। ओके, उसके बाद हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर एट में। तो क्वेश्चन नंबर एट में है जब दो चर वाले रैखिक समीकरणों का आलेख प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं तब उनके हल होंगे, तब उनके हल क्या होंगे? तब उनके हल एक होंगे। ऑप्शन नंबर वन इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है समीकरण निकाय A one x plus B one y plus C one is equal to zero तथा A two x plus B two y plus C two is equal to zero का अनंत हल होंगे। यदि अनंत हल किसका होता है? तो अनंत हल जो होता है वो होता है A one by A two is equal to B one by B two is equal to C one by C two. Option number three इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर टेन है, रैखिक समीकरण योग में two x plus y is equal to five और three x plus two y is equal to eight का हल है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, एक्स का वैल्यू टू आएगा और वाई का वैल्यू टू आएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में समीकरण निकाय four x plus p y plus eight is equal to zero और two x plus two y plus two is equal to zero के अद्वितीय हल होने के लिए p का मान क्या है। तो अद्वितीय हल का फॉर्मूला होता है a one by a two is not equal to b one by b two. इसमें अगर हम सबका वैल्यू को पुट करेंगे तो इसका जो आंसर निकल के आ जाएगा वो p is not equal to four आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्न में से कौन द्विघात समीकरण है। तो इसमें से कौन जो है वो द्विघात समीकरण है। तो हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे x प्लस वन का होल स्क्वायर, इसको हम लोग ए प्लस बी का होल स्क्वायर में पुट करेंगे और टू को x से इंटू करेंगे टू एक्स और टू को थ्री से इंटू करेंगे तो सिक्स होगा, और दोनों को जब हम मिला देंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आपका ऑप्शन नंबर वन आएगा, यानी कि इसका जो द्विघात समीकरण निकल के आएगा केवल ऑप्शन नंबर वन का निकल के आएगा, यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन को हम लोग देखते हैं। द्विघात समीकरण two x square minus seven x plus six is equal to zero, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, यदि द्विघात समीकरण x square minus p x plus four is equal to zero के मूल बराबर हो तो पी का मान क्या होगा। तो इसका पी का जो वैल्यू आएगा वो निकल कर आएगा, यदि द्विघात समीकरण x square minus p x plus four is equal to zero हो के मूल बराबर हो तो p का मान क्या होगा, तो इसका p का मान हो जाएगा प्लस माइनस फोर, यानी कि ऑप्शन नंबर टू इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को हम लोग देखते हैं। द्विघात समीकरण x square plus five x minus six is equal to zero का घात होगा, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option number three correct answer होगा। ऑप्शन नंबर टू घात पूछा है यानी कि पावर पूछा है तो टू हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में है A P zero point six comma one point seven comma two point eight comma three point nine का सार्वंतर होगा, यानी कि सार्वंतर निकालना है, यानी कि आपको कॉमन डिफरेंस निकालना है, डी निकालना है, यानी ए टू में हम ए वन को माइनस करेंगे, यानी कि वन पॉइंट सेवन में हम लोग जीरो पॉइंट सिक्स को माइनस करेंगे तो इसका आंसर निकल के आएगा वन पॉइंट वन, यानी कि ऑप्शन नंबर वन इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को देखते हैं। A P is equal to ten comma seven comma four dot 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 का तीसवां पद है, यानी कि ए थर्टी आपको निकालना है a plus n minus one into d के फॉर्मूले पे पुट करके, तो इसका जो आंसर निकल के आएगा, इसका आंसर निकल के आ जाएगा माइनस सेवेंटी सेवन, तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा minus seventy seven option number three. उसके बाद क्वेश्चन नंबर हम लोग एट्टीन में आते हैं।
क्वेश्चन नंबर एटीन है two plus seven plus twelve plus dot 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 दस पदों का योग है, यानी ए वन दिया हुआ है, ए टू दिया हुआ है और एन का वैल्यू टेन दिया हुआ है। हम लोग एस एन का फार्मूला में पुट करेंगे एन बाई टू इंटू में two A plus N minus one into में डी। इसमें जब हम पुट करेंगे तो इसका जो आंसर निकल के आ जाएगा टू फोर्टी फाइव निकल के आएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री आंसर हो जाएगा करेक्ट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में सभी वर्ग होते हैं, तो सभी वर्ग समरूप होते हैं, ऑप्शन नंबर वन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। त्रिभुज एबीसी में डी एवं ई क्रमशः ए बी और ए सी पर दो बिंदु है तथा डी ई समानांतर बी सी है। यदि A D is to B D B is equal to two is to three और ए ई का जो वैल्यू है वो वन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है, तो ई सी का मान क्या होगा? तो इसका जो आंसर निकल के आ जाएगा वो हो जाएगा टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को हम लोग देखते हैं। ट्वेंटी वन में है यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ के और B C is to E F का जो वैल्यू है वो थ्री इज टू फाइव है, तो area of triangle A B C is to area of triangle D E F का वैल्यू क्या होगा? तो इसका जो आंसर निकल करके आएगा वो आ जाएगा आपका nine is to twenty five, option number four. उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को हम लोग देखते हैं। बिंदुओं पी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है जीरो कॉमा जीरो और क्यू का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है minus three comma minus four के बीच की दूरी है, इन दोनों के बीच की दूरी निकालना है। तो ये हो जाएगा एक्स वन वाई वन और ये होगा एक्स टू वाई टू, और दूरी का जो सूत्र होता है वो होता है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। और इसमें जब हम पुट करेंगे तो इसका जो आंसर निकल के आ जाएगा वो आ जाएगा पाँच इकाई, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को हम लोग देखते हैं। बिंदुओं इतना और इतना को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, दो और तीन। मध्य बिंदु के फॉर्मूले से इसको हम बनाएंगे तो आंसर निकल के आएगा टू और थ्री। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को हम लोग देखते हैं। यदि ए का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, बी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है और सी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको निकालना है, ये निर्देशांक ज्यामिति का है। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर निकल के आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, आंसर इसका आएगा टू, ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को। ट्वेंटी फाइव बहुत आसान क्वेश्चन है। Cos A is equal to three by five है तो कॉसेक ए बराबर होगा, तो cos A is equal to होता है cos A is equal to B by H होता है। तो बी का वैल्यू दिया हुआ है, एच का वैल्यू दिया हुआ है, तो हम लोग पी का वैल्यू निकाल लेंगे। और कॉसेक ए जो होता है cosec A is equal to H by P होता है। इसमें जब हम पुट करेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर निकल के आ जाएगा वो फाइव बाई फोर निकल के आएगा, ऑप्शन नंबर टू। उसी तरह से हम लोग ट्वेंटी सिक्स नंबर को देखते हैं। Two sine A is equal to root under three है तो ए का मान क्या होगा, तो two sine A is equal to root three है तो sine A is equal to हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, यानी कि रूट थ्री बाई टू जो होता है वो किसका वैल्यू होता है, तो वो सिक्सटी डिग्री का वैल्यू होता है। तो इसका आंसर निकल के आएगा ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन को हम लोग देखते हैं।
ट्वेंटी सेवन जो है वो है कॉट नाइन्टी डिग्री माइनस ए बराबर है, तो कॉट नाइन्टी डिग्री ए जो है वो बराबर है टेन ए के, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट को देखते हैं। ट्वेंटी एट में है sine square A plus cos square A का मान है, तो sine square A plus cos square A का जो वैल्यू है वो होता है वन, यानी कि ऑप्शन नंबर टू। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, एक मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण उसके पास से पंद्रह मीटर की दूरी पर सिक्सटी डिग्री है तो मीनार की ऊंचाई क्या होगी। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो इसका जो आंसर निकल के आ जाएगा वो आ जाएगा पंद्रह रूट तीन, ऑप्शन नंबर टू। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी में है किसी वृत्त पर बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की संख्या क्या होगी। तो किसी बाह्य बिंदु से स्पर्श रेखाओं की जो संख्या होती है वो दो होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, दी गई आकृति में यदि angle O P A thirty five degree है तो ए ओ पी का मान क्या होगा। यानी ये एंगल दिया हुआ है थर्टी फाइव, ये मेरा नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। इन दोनों इन इस एंगल को इस एंगल को और इस एंगल का जो सम होगा वो वन एट्टी डिग्री हो जाएगा, यानी कि ये जो एंगल निकल कर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका फिफ्टी फाइव डिग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर वन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर PA एवं PB स्पर्श रेखाएं परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हो तो POA बराबर होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर वन, पचास डिग्री। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में है निम्न में से कौन वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र है। तो वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है pi r square, option number one. उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को देखते हैं। यदि किसी अर्धवृत्ताकार खेत की त्रिज्या सेवन सेंटीमीटर है तो उसका परिमाप होगा, तो त्रिज्या अगर सेवन सेंटीमीटर है तो उसका जो परिमाप निकल के आ जाएगा वो आ जाएगा thirty six centimetre, option number two. उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है फोर्टी टू सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के उस त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा जिसका कोण एक सौ बीस डिग्री है, तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ अड़तालीस सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर टू। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है घनाभ के कोरों की लंबाई क्रमशः तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर एवं बारह सेंटीमीटर है, तो घनाभ के विकर्ण की लंबाई क्या होगी। तो घनाभ के विकर्ण की लंबाई तेरह सेंटीमीटर होगा, ऑप्शन नंबर टू इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है प्रथम तीन लगातार प्राकृतिक संख्याओं का माध्य होगा, तो प्रथम तीन लगातार प्राकृतिक संख्याओं का जो माध्य होता है वो दो होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर टू इसका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी एट को देखते हैं। संचयी बारंबारता वक्र कहलाती है, तो संचयी बारंबारता वक्र जो है वो त्वरण कहलाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर वन होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, किसी पासे को फेंकने पर सम संख्या आने की प्रायिकता क्या है। तो किसी पासे को फेंकेंगे तो सम संख्या मेरा क्या क्या आएगा, सम संख्या मेरा दो आएगा, चार आएगा और छः आएगा, यानी कि तीन आएगा। और टोटल जो होता है वो छः होता है, यानी तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, यानी कि एक बटा दो, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी जो है वो है निम्न में से कौन सी किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है, यानी कि निम्न में से कौन जो है वो प्रायिकता किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। तो इसका हो जाएगा ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर टू जो है टू पॉइंट फाइव जो है वो नहीं होगा, यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपका कितना करेक्ट हुआ है, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.